नमस्कार, आप सभी का एक बार पुनः स्वागत है। मैं हूं राहुल और आप देख रहे हैं ई विद्या चैनल्स। चैनल नंबर 9 पर हाजिर हैं हम अपना ये हिंदी का लाइव इंटरेक्टिव सेशन लेकर। इस क्लास में आज आप पढ़ने जा रहे हैं शुक्रतारेकेसमान, स्वामीआनंद इसके लेखक हैं। ये क्या है इसके बारे में जानेंगे। फिलहाल मैं इस कार्यक्रम को, हमारा जो ये लाइव इंटरेक्टिव सेशन है, इसको शुरू करने से पहले एक आवश्यक सूचना आप सभी के साथ साझा करना चाहूँगा। परीक्षा का चूंकि समय है तो परीक्षा से चर्चा, परीक्षा पे चर्चा जो हम होने जा रही है उसी के सिलसिले में ये है। इस बार परीक्षा पे चर्चा 27 जनवरी 2023 को होगी। इस कार्यक्रम में माननीय प्रधानमंत्री जी श्री नरेंद्र मोदी विद्यार्थियों, शिक्षकों और अभिभावकों से सीधा संवाद करेंगे। तो आइए उन्हें सुने और उनके जो जीवन के अनुभव हैं उनसे सीखें कि कैसे तनाव रहित रहकर परीक्षा को उत्सव बनाया जा सकता है। और इस कार्यक्रम का सीधा प्रसारण आप दूरदर्शन समेत अनेक चैनलों और ऑल इंडिया रेडियो पर सुन सकते हैं, देख सकते हैं। तो तारीख ज़रूर याद रखिएगा, परीक्षा पे चर्चा 27 जनवरी 2023। हम अपना ये हिंदी का इंटरेक्टिव सेशन शुरू करते हैं। आप भी चाहें तो इसका हिस्सा बन सकते हैं। आप चाहें तो eight eight zero zero four four zero five five nine पर हमें फ़ोन कर सकते हैं या हमारी क्लास 9 की ईमेल आईडी का भी प्रयोग कर सकते हैं। यदि कुछ लिखना चाहते हैं, कोई प्रश्न है, कोई जिज्ञासा है तो बेहिचक लिखें। हमारे साथ स्टूडियो में डॉक्टर अपाला भार्गवी हैं। आप कंसल्टेंट हैं और टीचर भी हैं हिंदी की। डॉक्टर भार्गवी नमस्कार, आपका बहुत बहुत स्वागत है। पहला एक सामान्य सा प्रश्न मेरे जहन में जो आ रहा है बतौर छात्र कक्षा 9 का यदि मैं पूछना चाहूँ तो ये शुक्रतारेकेसमान ऐसा ऐसा एक टाइटल है जो थोड़ा अजीब सा है, कुछ नया सा है, कुछ अनोखा सा है, तो ये क्या है, इसके बारे में बच्चों को परिचय दें ताकि वो पढ़ने में उनको पहले रुचि आए फिर आनंद आए।
हाँ, शुक्रतारेकेसमान ये जो नाम है वो मूलतः तुलनात्मक लग रहा है कि किसी से किसी की तुलना की जा रही है।
जी। हम्म। जी।
शुक्र तारे के बारे में अगर हम जाने, सबसे पहले तो ये हम जाने कि शुक्र तारे से इसका इसकी तुलना क्यों, किसी की भी तुलना क्यों की जा की जाएगी। हम सुनते हैं ध्रुव तारा और और भी कई तारों के नाम सुन, हम जा, जानते हैं, लेकिन ये एक तारा, इसकी चर्चा क्यों पहली बार आ रहा है?
हम्म। हम्म। हम्म।
शुक्र तारे की एक विशेषता है, वह नक्षत्र मंडल में कुछ घंटों के लिए ऐन शाम के समय बहुत तेज प्रकाश के साथ दिखता है आकाश में, और उसके बाद वो दिखता है हमें एन भोर सुबह हो रही होती, सुबह होने लगती है उस वक्त एक तरफ आकाश के काफी चमक के साथ, तो कुछ घंटों की रोशनी से वो पूरी दुनिया को अचंभित कर देता है।
जी।
तो ऐसा ही तारा धरती पर भी है और वो कौन है इसकी तुलना की जा रही है। ये पाठ ये बताता है। शुक्र तारे से उस व्यक्ति की तुलना की जा रही है। अब वो व्यक्ति कौन है? वो व्यक्ति है महात्मा गांधी का नाम हम सभी ने सुना है, सारे बच्चों ने सुना है। उन, उनके गांधी बनने की जो प्रक्रिया थी और उसमें बहुत सारे लोगों की भूमिका थी, उसमें एक भूमिका उनके एक सचिव, जिन्हें वे निजी सचिव थे, प्राइवेट सेक्रेटरी जिसको आज के समय में कहेंगे, लेकिन आज के समय का प्राइवेट सेक्रेटरी और गांधी का प्राइवेट सेक्रेटरी होने में जमीन आसमान का फर्क है। क्योंकि आज जो हम काम करते हैं वो आधिकारिक रूप से सरकारी तौर पर हम काम कर रहे हैं या किसी व्यक्ति से, तो उसके हम पर्सनल लाइफ में इंटरफेयर नहीं करते। लेकिन यहां पर गांधी चूंकि किसी के नहीं थे, वो पूरी दुनिया के थे। तो ऐसे व्यक्ति का जिसके आगे, जिसका परिवार पूरा का पूरा एक पूरी दुनिया है, एक बड़ी सी दुनिया है, वैसे आदमी का कोई प्राइवेट सेक्रेटरी हो जाए, निजी सचिव हो जाए, तो वो कितनी बड़ी बात होगी। तो यह ऐसे व्यक्ति के, और वो व्यक्ति सामान्य आदमी हो नहीं सकता, क्योंकि उसे गांधी की पूरी दुनिया को संभालना है। गांधी की दुनिया, दुनिया के गांधी, गांधी दुनिया के हैं, लेकिन उनकी जो गांधी की जो दुनिया है, उनका जो संसार है, उस संसार को संभालने वाला व्यक्ति सामान्य नहीं होगा, वो बहुत ही विलक्षण होगा। तो ऐसे उनका नाम था महादेव भाई देसाई। उनके बारे में लिख रहे हैं और लिखने वाले जो व्यक्ति हैं कुमार आन, स्वामीआनंद। स्वामीआनंद संस्मरण के तौर पर वो उसी उनके ही साथ काम करते थे, महादेव भाई देसाई के ही साथ कार्य काम कर किया करते थे, गांधी के ही गांधी के के संसार को संभालने में, और उनका योगदान था। तो वो स्वामीआनंद ने उनको याद किया महादेव भाई देसाई को, और याद करते हुए यह पाठ उन्होंने लिखा। यह लिखा गया मूलतः गुजराती में और उसका अनुवाद जो हम आज ये पाठ जब हम हम स्पर्श में पढ़ रहे हैं, यह पाठ अनुदित है, यानी इसका अनुवाद किया गया और अनुवाद किया श्री काशीनाथ त्रिवेदी जी ने। तो ये तो हमने देखा। कुमार आन, सॉरी स्वामीआनंद जो हैं, स्वामीआनंद भी संपादक रहे, कई अखबारों का संपादन किया। उस दौर में, ये स्वतंत्रता आंदोलन का दौर है, और उस दौर में आज जैसे हमें एक प्लेटफॉर्म चाहिए अपनी बात कहने के लिए, पत्रिकाओं की जरूरत होती है, हमें अखबार की जरूरत होती है, तो उस वक्त वो तो एक बहुत ही अजीब सा समय था, तो उस समय भी कई अखबार निकाले जा रहे थे, क्योंकि जनता की बात, जनता ये जो भारत के शोषित जुल्म जो सह रही है, परेशान जो लोग हैं, उन सब की बात, और जो आंदोलन कर रहे हैं, स्वतंत्रता आंदोलन के जो सेनानी हैं, उन लोगों की बात सरकार के कानों तक पहुंचे, इसके लिए सरकारी अखबार तो मत यानी अंग्रेजों के अखबार तो उनको नहीं छाप रहे होंगे, तो उसके लिए अपने खर्च पर निकाले जा रहे थे भारत में कई अखबार।
जी। जी।
तो उसमें तरुण हिंद है, केसरी है, नवजीवन है, यंग इंडिया है, फिर बॉम्बे क्रॉनिकल है, ऐसे कई अखबार निकाले जा रहे थे। और उन अखबारों में से कुछ अखबारों की का संपादन स्वामीआनंद ने किया, फिर आगे जाकर के महादेव भाई देसाई ने भी किया, क्योंकि वो अखबार एक तरह से जनता की आवाज बनकर सरकार तक पहुंच रहे थे। तो ये पाठ उनके बारे में है। हम हमने स्वामीआनंद के बारे में जाना, स्वामीआनंद कौन थे, उनका क्या, उन, उनका, उन्होंने क्यों लिखा इस पाठ को, ये है। और इसी तरह एक और मित्र की चर्चा करते हैं जो इन, इनके देसाई, महादेव भाई देसाई के साथ ही बाद में गांधी जी की जगह के जीवन में आते हैं, वो प्यारे लाल हैं। ये दो तीन लोग गांधी जी के जीवन में निजी सचिव के तौर पर काम करते हैं। अब आते हैं हम पाठ पर।
ठीक है।
तो पाठ के सारांश पर जब हम आते हैं कि ये क्या है मूलतः, तो क्यों उनको विलक्षण कहा गया, तो जब हम उस पर बात करते हैं तो हम देखते हैं कि आ, शुक्र तारे के बारे में हमने बताया, पाठ का नाम ऐसा क्यों रखा गया हमने ये बताया। और अब ये जो इसमें जब हम आते हैं महादेव भाई देसाई के बारे में जानने के लिए, तो महादेव भाई देसा, देसाई को गांधी जी इतना, उन्होंने गांधी जी के जीवन में उनकी इतनी बड़ी भूमिका थी कि पाठ के शुरुआत में ही देख, हम देखते हैं कि कहते हैं महादेव भाई देसाई के बारे में कि वो गांधी जी के उत्तराधिकारी माने गए। वो एक तरह से वारिस भी, उनको वारिस कहा गया, उनको गांधी जी ने कहा कि ये मेरा वारिस है। क्यों? इसलिए कहा क्योंकि जिस तरह की सोच रखते थे गांधी, उसको शब्दशः शब्दशः से भी ज्यादा इंपॉर्टेंट है अक्षरशः, बगैर कॉमा का भी मिस्टेक किए, कॉमा की भी गलती नहीं होती थी। विचारों में भी गांधी जिस तरह से सोच रहे होते थे उसी तरह वो सोचा करते थे। और दुनिया में हर जगह जहां भी गांधी का कुछ भी लिखा जाता वो सब कुछ महादेव भाई देसाई की लेखनी से जाता। कारण ये क्योंकि वो बहुत ही खूबसूरत लिखा करते थे। अब यहां निजी सचिव क्यों बने, उन उत्तराधिकारी क्यों कहे गए, ये पाठ में हम देखेंगे। फिर उनको वारिस क्यों कहा उन्होंने, गांधी ने कहा कि ये मेरा, क्योंकि वो उनकी सारी बात को समझ लेते थे। हम हम बच्चे हैं, माता पिता की हर बात को समझते हैं, तो हम तभी तो हम कहे जाते हैं कि अरे ये मेरा उत्तराधिकारी है, मेरी हर बात को आगे लेकर बढ़ाएगा, हमारी सोच को आगे ले जाएगा। हम वारिस है यानी हमारी हमारी जो धरोहर है, हम हम जो देंगे उसको आगे ले जाएगा। तो इस तरह से गांधी ने उनको कहा। और ये घटना कब कहा ये हम पाठ के में देखेंगे कि कब कहते हैं, ये पढ़ते समय आप देखेंगे। अब इसके बाद गांधी के बारे में, जब महादेव भाई देसाई के बारे में कि एक दौर आता है आंदोलन का, जब उसमें ऐसे मैंने जैसे कहा कि कई अखबार निकाले जाते थे, जा रहे थे, तो जब अखबार निकाले जा रहे थे उस दौरान घटनाएं ऐसी घटी कि अखबारों, कई अखबार, एक बॉम्बे क्रॉनिकल जो अखबार निकाला कर, निकल रहा था, उसमें उसको हार्नीमैन नाम का एक नाम के एक अंग्रेज व्यक्ति निकालते थे और उसमें गांधी लिखा करते थे, लेकिन उसमें स्पेस कम था, यानी लिखने के लिए जगह कम पड़ती थी गांधी के लिए, क्योंकि देश भर के लोग, कोने कोने से लोग आकर अपने जुल्मों के बारे में अपनी तकलीफ कहते और गांधी उनको सुनते। और जब गांधी सुन रहे होते थे लोगों की पीड़ा, या कोई उनका साथी आता है, कोई कभी कहीं दुनिया के किसी कोने से आ रहा है, कोई वकील है, कोई समाज सेवी है, कोई कुछ डॉक्टर है, इस तरह के जब लोग और दुनिया में बड़े बड़े, कहीं पादरी आ रहा है, कहीं पंडित आ रहे हैं, तरह तरह के दुनिया भर के लोग उनसे गांधी से मिलने आते। महादेव भाई देसाई कोने में बैठकर जो बातचीत हो रही होती थी दू, दू, दूसरे लोग लोगों के साथ गांधी की, उसको अक्षरशः लिख लिखा करते, दर्ज करते, क्योंकि वो बात ऐसा ना हो कि सिर्फ बातचीत के ही शक्ल में हवा में रह जाए, वो बात कहीं दर्ज हो, क्योंकि वो बातचीत गंभीर है और जनता की समस्या को लेकर हो रही है, किसी मुद्दे को लेकर हो रही है, और उस मुद्दे को सिर्फ सुनना नहीं है, उसका समाधान ढूंढना है, तो वो कहीं लिखा जाना चाहिए, उसे दर्ज किया जाना चाहिए। यानी हर गंभीर बात जो सम, हम, हमारी, हमारे समाज की जरूरत को, को से संबंधित है, उसकी समस्याओं से संबंधित है, हमें यूँ ही, हम बच्चों के लिए भी ये बात है कि हमें तुरंत उस बात को कहीं ना कहीं नोट करना चाहिए, एक डायरी रखनी चाहिए। अगर कोई बात है तो उसको लिखा। अब स्कूलों में भी आप तरह तरह के ऐसी जगह बनाई जाती है जहाँ आप समस्याओं को आप लिखते हैं, प्रिंसिपल तक वो बात पहुँचती है। इस तरह से वो भी दर्ज की जा रही थी बात, और, और उस पर फिर एक विचार होता था, विचार मंथन होता था। जब बैठते थे महादेव भाई देसाई, नेहरू और तमाम लोग जब बैठते थे गांधी के साथ, तो उस समस्या पर बातचीत होती थी और बातचीत होने के बाद लेख लिखा जाता। और इन सब में महादेव भाई देसाई की बड़ी भूमिका होती थी। और वो भूमिका, मतलब आप सोच लीजिए कि गांधी कोई बात किसी से कर रहे हैं तो गांधी को कहना पड़ता, जब लोग दिखाते, इसमें चर्चा है आगे पाठ में कि लुई फिशर जैसे लोग भी अगर कुछ लिख रहे हैं तो वो दिखाते थे गांधी को कि देखिए मैंने जो आपसे और मेरी बात की और मेरी बातचीत हुई, क्या मैंने सही सही लिखा? गांधी को दिखाते तो गांधी कहते कि जाकर महादेव भाई ने जो लिखा है उसको उससे मिलान करो, यानी मिलाओ, क्योंकि उनका इतना मतलब इतनी वफादारी, इतना डेडिकेशन, इतना समर्पण था कि गांधी की एक भी बात, एक भी कौमा, एक भी आ, कोई ऐसा अवसर ना आए जो छूट जाए। हर बात का अपना एक, हर चिन्ह का एक मतलब हुआ करता था। कहाँ पॉज दे रहे हैं गांधी, ये सारी बातें एक दखल रखती थी। तो इस तरीके से एक, एक तो ये हुआ, गांधी कहीं कुछ लिख रहे हैं उसको कहाँ उनकी बातें छपनी चाहिए। जो पत्र, चूँकि हम आप, आप सब बच्चों ने कक्षा पाँच में पढ़ा होगा गांधी के नाम चिट्ठी, चिट्ठी आती थी गांधी जी के नाम, तो वो चिट्ठी आती थी तो उनका पता नहीं होता था कि जहाँ भी हो गांधी, गांधी जहाँ भी हो, इस तरह से पता होता था। कोई पता उनका, उनका कोई निश्चित पता तो, तो गांधी तो देश भर में घूम रहे होते थे, दुनिया भर में एक तरह से, देश ही क्या देश विदेश में घूम रहे होते थे। तो वैसी स्थिति में जो पत्र आते उन पत्रों का जवाब महादेव भाई देसाई दिया करते थे उनके बिहाफ में, क्योंकि उनको पता था कि गांधी इसका जवाब कैसे देंगे। कभी ऐसी भी जरूरत होती थी कि तुरंत जवाब देना है तो तुरंत देते। उस समय का, आज के समय की तरह मोबाइल फोन तो हुआ नहीं करता था, फाइव जी फोर जी तो हुआ नहीं करता था कि तुरंत संपर्क साधा, उनसे उनकी राय पूछी और लिख दिया। अगर जवाब तुरंत जाना है तो उस जवाब को कैसे जाना चाहिए, किस तरीके से जाना चाहिए, ये बात महादेव भाई देसाई उनके जीवन में ये भूमिका निभाते थे। तो इसमें इस पाठ में हम देखेंगे कि किस किस चीज में, और एक मजेदार उनके बारे में, एक महादेव भाई देसाई के बारे में एक और भी बात की, वायसराय उस समय, आप आज के समय में हम आ, स्कूलों में हम सुनते हैं कि भाई लिखावट सुंदर होनी चाहिए, तो कई बार लिखा सुंदर लिखावट हो, इसके लिए आजकल तो कई तरह की ऐसी किताबें मिलती हैं जिसमें बार बार बच्चे प्रैक्टिस कर रहे होते थे। लेकिन आज के समय में चूंकि हम लैपटॉप और इस की दुनिया में आ गए तो उस तरह से लिखने पढ़ने का काम थोड़ा रुक गया। लेकिन जो गांधी का समय था, गांधी को पता था कि मेरी लिखावट उनकी उनकी म, आ, समझ से उनकी लिखावट सुंदर नहीं है, सुंदर नहीं है, तो वो चाहते थे कि मेरी बात दुनिया तक पहुंचे, लिखावट में मेरी जो लिखा बात पहुंचे सुंदर लिखावट में पहुंचे। और महादेव भाई देसाई जो वास्तव में पेशे से वकील भी थे, संपादक भी थे, पत्रकार, और ये तमाम चीजें थी, तो वो उनकी लिखावट दुर्लभ थी, जिसके लिए इस पाठ में एक जगह शब्द आता है कि खुशनवीशी, खुशनवीश यानी सुंदर लिखने वाला। तो और उनकी लिखावट इतनी खूबसूरत थी, इतनी खूबसूरत थी कि वायसराय को जब पत्र जाता तो वायसराय भी एक तरह से, ओह ये व्यक्ति मेरे पास क्यों नहीं। उस समय अब आप सोचिए इस बात का मतलब क्या है कि उस समय सुंदर लिखने की कैसी परंपरा रही होगी। लोगों की एक होड़ हुआ करती थी कि अरे बहुत सुंदर। तो पांडुलिपियां जो आज आप देखेंगे, कई बार ऐसी चीजें आप जाएंगे म्यूजियम में जाएंगे तो आप देखेंगे कि कोई चीज लिखी हुई रखी है बहुत खूबसूरत लिखावट में। आप वो भी छोड़ दें, आप गांधी स्मृति जाएं दिल्ली में तो आप देखेंगे गांधी का जहां भी संग्रहालय है उसमें कुछ पत्र होंगे और कितनी खूबसूरत लिखावट में लिखा गया होता था। तो वो सब लिखा करते थे महादेव भाई देसाई। तो ये सारी मतलब एक तरह से गांधी के के लिए एक आईने का काम करते थे, गांधी को वो रिफ्लेक्ट कर देते थे, गांधी जो चाहते थे। और ये रिफ्लेक्शन सिर्फ यही नहीं, अखबारों में लिखने, गांधी की एक राय थी कि हमारा जो अखबार है, भारत से निकलने वाला जो भारतीय अखबार है, जिसे हम भारतीय कह रहे हैं, जो तरुण हिंद और नवजीवन, यंग इंडिया, इस तरह के जितने भी अखबार हैं, वो अखबार ऐसे हों, ऐसा उसका मानक उन्होंने तय किया था गांधी ने, उनके विचारों में था कि ऐसा हो कि दुनिया से टक्कर ले वो अखबार, लोग बिना उसको कोट किए। आज तो बहुत ही हालत बुरी है, आ, हम सुनते हैं कि उस तरह से लिखा नहीं जाता, आज कुछ भी लिखा जाता है। तो उस समय एक मानक हुआ करता था और वो मानक गांधी ने सेट किया कि हमें हमारे अखबार ऐसे होने चाहिए, हमें संपादकीय ऐसे एडिटोरियल जिसको अंग्रेजी में कहते हैं, ये ऐसे लिखा जाना चाहिए। तो ये सारी बातें गांधी की एक एक बात को वैसे ही फॉलो करते, उसका ऐसे ही अनुसरण करते। महादेव भाई देसाई, स्वामीआनंद हो गए, प्यारे लाल हो गए, नेहरू हो गए, पटेल, मतलब उस समय के जितने भी लोग थे सब अनुगमन करते गांधी का, और जो भी लिखता उन बातों को ध्यान में रखकर लिखता। और इन सब में अग्रणी हुआ करते थे महादेव भाई देसाई। तो ये पाठ कई स्तरों पर जब हम पढ़ेंगे तो उनका एक अक्स, उनका एक पूरा कैरेक्टर, एक अजीब सा सुंदर चरित्र उभरता है महादेव भाई देसाई का। विनम्रता में एक जगह पाठ में आगे जाकर के आखिर में कह, कहते हैं कि साहित्य भी पढ़ते, एक तो कहा गया कि साहित्य भी पढ़ते, तमाम चीजें करते, लेकिन एकदम दैनिक जीवन में जो, जो कोई भी ऐसी बात हुआ करती, एक एक चीज जो रेगुलर है, घटना घट रही है, हर दिन घटना घट रही है, उस घटना का, जो भी घटना घटती उस घटना का वो, अ, की का ब्यौरा रखते कि आज क्या घटना घटी, आज देश के कोने-कोने में क्या घट रहा है, दुनिया के कोने-कोने में क्या घट रहा है। पता चलता कि कहीं भी वो जा रहे हैं तो कहीं भी भ्रमण गांधी के साथ वो यात्राएँ करते। कई बार ऐसा होता कि गांधी उनको अपने साथ लेकर, क्योंकि लिखता कौन, गांधी की कही हुई बातों को दर्ज कौन करता, तो वो गांधी के साथ भी अगर यात्रा कर रहे होते थे तो एक बड़ा सा झोला हुआ करता था जिसमें तरह-तरह के अखबारों के कतरन, तमाम चीजें रखी होती, और उनको वो पढ़ करके एकदम बिल्कुल जागरूक, अलर्ट थे समय के साथ। तो ये ऐसा नहीं कि पुरानी ही चीजें पढ़ रहे हैं, नई चीजों से भी उनका हर दिन हर बात को जानना उनके लिए जरूरी था। तो एक सजग नागरिक, प्रबुद्ध नागरिक होने का ये, अ, ये मांग है कि आप सिर्फ अतीत के बारे में न जानें, आप वर्तमान के बारे में भी उतनी ही सजगता से जानें, घटना क्या घट रही है। ये भी इस पाठ को हम अगर समझें तो हम देखेंगे कि ये भी एक बात उनके, अ, अ, चरित्र से हमें पता चलती है। अब फिर पता चलता है कि वो परम निर्-, बहुत ही मधुर भाषी थे। उनके बारे में बहुत सुंदर वाक्य लिखा कि उनका लास्ट में लिखते हैं कि उनकी निर्मल प्रतिभा उनके संपर्क में आने वाले व्यक्ति को चंद्र शुक्र की प्रभा के साथ दूधों नहला देती, उसमें सराबोर होने वाले के मन से उनकी इस मोहिनी का नशा कई कई दिनों तक उतरता न था। यानी जब एक बार महादेव भाई देसाई से कोई मिल लेता तो संभव नहीं था कि वो उसे भूल जाए। तो ऐसा, ऐसा प्रभावकारी उनका चरित्र था। और यही चरित्र था कि आगे जाकर के उनकी मृत्यु बहुत दर्दनाक हुई। वो गांधी के लिए कई बार ऐसा होता कि ग्यारह ग्यारह मील, आगे पाठ में बताते हैं कि ग्यारह मील चलकर गांधी तक वो पहुँचते।
बाद में उसका असर पड़ा लंबी यात्रा करने के कारण, कई महीनों तक ऐसा करना पड़ा, उनके शरीर पर उसका बुरा प्रभाव पड़ा। एक लंब तो गांधी जी के जीवन में उनकी दखल इतनी गहरी थी कि उनकी मृत्यु अस, अस मतलब असामयिक हुई, बहुत कम उम्र में हुई। 25 साल गांधी जी का साथ रहा उनका। जब मृत्यु हुई तो गांधी के लिए वो बहुत बड़ा सदमा था। और गांधी ने लास्ट में इस पाठ के अंत में कहते हैं कि इस मौत का घाव गांधी जी के दिल में उनके जीते जी बना ही रहा। गांधी के जीवन में गांधी जब तक जिंदा रहे वो घाव की तरह टीस कर कि मेरा बेटा, जिसे मैंने बेटा माना, वो अब नहीं है। और वे भर्तृहरि के, भर्तृहरि संस्कृत के एक बहुत बड़े कवि थे, उनके भजन की यह पंक्ति दोहराते कि ए रे जखम जोग्य नहीं जशे, कि यह घाव कभी योग से भरेगा नहीं, किसी भी तरीके से मैं ये भर नहीं, भर नहीं सकता। और बाद में कई ऐसा, इसके बाद में आखिर में कहते हैं कि कई बार ऐसा होता कि वो बाद में महादेव भाई देसाई की मृत्यु के बाद प्यारे लाल ने वो जगह संभाली, तो गांधी अनायास ही जब पुकारते, प्यारे लाल को पुकारना होता तो उनके अनायास ही उनके मुख से निकलता महादेव। ये उनके जीवन के जख्म को, उनके दुख को प्रकट करता है यह पाठ। तो उनको जानना है तो बहुत सी आजकल रामचंद्र गुहा एक बहुत बड़े इतिहासकार हैं, आज, आज के समय के जीवनीकार हैं गांधी के। उन्होंने कहा कि गांधी, अगर हम गांधी को जानना चाहते हैं, अगर हम, तो हमें उनको जानना पड़ेगा। महादेव भाई देसाई एक दूसरे से गुथे हुए थे ये दोनों, तो उनको जानने के लिए कई तरीके हैं। उनके बारे में महादेव भाई देसाई के बेटे हैं नारायण देसाई, उनके, उन्होंने गांधी के साथ अपने बीते हुए पलों को लिखा है, वो पढ़ें तो वो बहुत रोचक है। ये सारी जानकारियां बच्चों के लिए, बच्चों के ज्ञान का वर्धन करेंगी। तो इस तरीके से इस पाठ को आप पढ़ें और संस्मरण है, बहुत मस्त, आ, मजा आएगा आपको उनके बारे में, और भी कई स्रोत हैं उनके बारे में जानने के लिए।
जी। बिल्कुल, और मुझे लगता है कि ज्ञान परक तो ये पाठ है ही, परंतु फिर भी इसको पढ़ने का जो कारण है, क्या वो गांधी जी के व्यक्तित्व को जानने के लिए है?
सिर्फ गांधी के व्यक्तित्व को ही जानना नहीं है, किसी व्यक्ति को कुछ अगर अचीव करना हो, अब फिर शुक्र तारा बनना हो, मिसाल बनना हो, तो उतना डेडिकेशन चाहिए।
जी। हम्म। जी। जी। हाँ, ये बिल्कुल इस पाठ में परिलक्षित होता है कि
हाँ, कि आपको डेडिकेट होना पड़ेगा।
हम्म।
जो भी काम करें पूरे डेडिकेशन के साथ करें। पाठ पढ़ रहे हैं तो खेल रहे हैं तो खेल में डूबें, जो काम कर रहे हैं उस काम को पूरी तन्मयता के साथ करें।
बिल्कुल, अपना समर्पण समर्पण यहाँ पर दिखलाई देता है।
तो आप हाँ,
और जब उन्होंने उनके जीवन समापन के बाद उन्होंने जब प्यारे लाल जी को आवाज़ दी और उनके कंठ से महादेव निकला, तो ये इस बात का स्रोत है कि वो दोनों एक दूसरे के पूरक ही थे, जो एक दूसरे से जुड़े हुए थे।
तो पूरा खेत
और वो दोनों ही एक दूसरे के बिना अधूरे थे। तो ये बात यहाँ पर परिलक्षित होती है और मुझे लगता है कि इस पाठ को जब आप और बेहतर तरीके से दो तीन दफ़ा पढ़ेंगे तब आपको ये बहुत समझ आएगा और इससे तमाम सारी चीज़ें मिलेंगी। डॉक्टर भार्गवी, आप यहाँ तक आई, आपने आज गांधी जी के व्यक्तित्व से भी हमको परिचित कराया और देसाई साहब से भी परिचित करवाया, कैसे व्यक्ति संवाद करता है इस बारे में आपने बताया, उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत आभार। हमारा ये हिंदी का सत्र हम यहीं समाप्त करेंगे। चलते चलते मैं आपको एक बार एक आवश्यक सूचना बता दूं कि इस बार परीक्षा पे चर्चा 27 जनवरी 2023 को होगी। इस कार्यक्रम में माननीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी विद्यार्थियों, शिक्षकों और अभिभावकों से सीधे संवाद करेंगे। तो हम लोग सुने उन्हें और उनके जो जीवन के अनुभव हैं उनसे सीखें कि कैसे तनाव रहित रहकर परीक्षा को उत्सव बनाया जा सकता है। और इस कार्यक्रम का सीधा प्रसारण आप दूरदर्शन, अन्य टीवी चैनलों और ऑल इंडिया रेडियो पर सुन सकते हैं, देख सकते हैं। तो याद रखिएगा, 27 जनवरी 2023 को होने जा रही है परीक्षा पे चर्चा। फिलहाल हमारा ये सत्र हम यहीं समाप्त करेंगे। अगला सेशन लेकर अभी हाजिर होते हैं। फिलहाल मुझे और मेरी पूरी टीम को दीजिए इजाज़त। नमस्कार।